नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आठ ऐसे Government Stocks बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend अनाउंस किया है। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं आठ स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने किस किस वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस किया है, साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स क्या होने वाली हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं आठ स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से हैं आठ Government Stocks जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend अनाउंस किया है। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है पावर ग्रिड एंड कंपनी का current stock price currently two hundred twenty five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। हालांकि एक्सपेक्टेड तो नहीं है कंपनी यहाँ पे अच्छी वैल्यू से dividend अनाउंस करे, because company ने पास्ट में भी कुछ ज्यादा अच्छे डिविडेंड्स नहीं दिए हैं। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है इंजीनियर्स इंडिया एंड कंपनी का current stock price currently eighty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्ड ऑफ फरवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक के ऊपर में स्पेशली नजर रख सकते हो, because इस कंपनी की एक्सपेक्टेशंस काफी ज्यादा है, because company काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस कर सकती है एंड अगर ऐसा ही हुआ एंड कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है टीसीआई एंड कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस six hundred twenty seven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीएथ ऑफ जनवरी को एंड पर्पस रहने वाला है dividend को लेके ही। अब कंपनी के साथ ही साथ में क्वार्टरली रिजल्ट्स भी आने वाले हैं, तो अगर कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स अच्छे आए एंड कंपनी ने एवरेज dividend भी अनाउंस कर दिया तो हमें स्टॉक में रैली देखने को मिल जाएगी। बट मेन चीज ये रहने वाली है कि कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं वो अच्छे होने चाहिए। आइए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है रेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस one hundred twenty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीएथ ऑफ जनवरी को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। अब रेक लिमिटेड काफी अच्छी कंपनी है एंड साथ ही साथ में अपने फिफ्टी टू वीक हाई की काफी ज्यादा पास चल रही है एंड इस स्टॉक ने काफी अच्छी रैलीज भी दिखाई हैं एंड अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से dividend अनाउंस किया तो हमें यहाँ पे काफी ज्यादा अच्छी एक और रैली देखने को मिल सकती है स्टॉक के अंदर में। तो इस स्टॉक के ऊपर में आप खासकर नजर रखे रखना, because company की dividend यील्ड भी काफी ज्यादा अच्छी है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है राइट्स एंड कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस three hundred forty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। इस कंपनी ने नाइन्थ ऑफ फरवरी को बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है dividend के पर्पस से। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कोल इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस two hundred twenty seven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को एंड पर्पस रहने वाला है dividend का ही।
आइए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एनटीपीसी लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस one hundred sixty nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेके ही रहने वाला है। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है नालको लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 84 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया वन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो Ex Date होने वाली है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी Ex Date यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही आठ Government Stocks थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.